Good morning to all my dear students. In the last class I have started types of solution on basis of osmotic pressure. तो ये मैंने आपको बता दिया था, तीन तरीके के सॉल्यूशन होते हैं अपने पास, isotonic solution, hypotonic solution and hypertonic solution. Isotonic solution हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि न्यूमेरिकल्स जो आते हैं जनरली isotonic Solution के ऊपर ही आते हैं। और isotonic Solution का मतलब मैंने क्या बताया था, ऐसे दो सॉल्यूशन हो जिनका कंसंट्रेशन क्या हो, सेम हो, या जिसमें बोला जाए तो जिनका ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता हो, सेम। मतलब पाई वन बराबर किसके रहेगा, पाई टू के। तो अगर दोनों का ऑस्मोटिक प्रेशर सेम है तो ऐसे सॉल्यूशन को क्या बोलते हैं हम लोग, isotonic Solution one, solution two. अगर जितना ऑस्मोटिक प्रेशर इसका है उतना ही ऑस्मोटिक प्रेशर इसमें भी हो तो इसका मतलब ये दोनों सॉल्यूशन आपस में क्या कहलाएँगे, isotonic कहलाएँगे। मतलब ना तो सॉल्वेंट का मूवमेंट यहाँ से यहाँ होगा, ना ही सॉल्वेंट का मूवमेंट यहाँ से यहाँ होगा, ठीक है। और ये मैंने बताया था न्यूमेरिकली हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि दोनों अगर नॉन इलेक्ट्रोलाइट रहेंगे तो कंसंट्रेशन सेम कर दो, एक नॉन इलेक्ट्रोलाइट एक इलेक्ट्रोलाइट रहेगा तो नॉन इलेक्ट्रोलाइट का सी वन और इलेक्ट्रोलाइट तो टूटेगा ना आयंस में, तो उसके आगे आई से बस मल्टीप्लाई कर दो। और तीसरा ये भी केस हो सकता था, दोनों अगर इलेक्ट्रोलाइट हो, इधर का सॉल्यूशन भी इलेक्ट्रोलाइटिक हो इधर का भी इलेक्ट्रोलाइटिक हो, तो I one C one बराबर आई टू सी टू। और उसके बाद hypotonic Solution का मतलब मैंने बताया था, ऐसा सॉल्यूशन जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता हो दूसरे सॉल्यूशन के रिस्पेक्ट में कम हो, तो ऐसे सॉल्यूशन को hypotonic बोलेंगे। और hypertonic Solution का मतलब क्या है, किसी दूसरे सॉल्यूशन के रिस्पेक्ट में उसका ऑस्मोटिक प्रेशर क्या हो, ज्यादा। और श्रिंक और स्वेल का भी कॉन्सेप्ट मैंने बताया था। श्रिंक होने का मतलब क्या होना, लॉस होना, फ्लूइड का लॉस होना, तो वो श्रिंक हो जाएगी चीज अगर उसके अंदर से फ्लूइड बाहर निकल जाएगा। तो अगर जिस सब्सटेंस के अंदर से फ्लूइड बाहर निकल गया तो जिसके अंदर से अगर फ्लूइड बाहर जाएगा उस तरीके का सॉल्यूशन कैसा होगा, hypotonic होगा, क्योंकि हमें पता है हमेशा लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन की तरफ सॉल्वेंट पार्टिकल्स का क्या होता है, मूवमेंट। और स्वेल होने का मतलब क्या होता है, गेन ऑफ फ्लूइड। तो गेन ऑफ फ्लूइड कब होगा, अगर वो खुद सॉल्यूशन कैसा हो, hypertonic. अगर वो hypertonic रहेगा तो अंदर अपने क्या करेगा, और सॉल्वेंट पार्टिकल्स को ले लेगा। तो इससे hypotonic और hypertonic से रिलेटेड ब्लड सेल्स के ऊपर थोड़ा इंपॉर्टेंट है, तो ब्लड सेल के बारे में आज मैं बताता हूँ कि ब्लड सेल के क्वेश्चंस कभी-कभी मिल जाते हैं तो कैसे करते हैं। तो देखिए क्या करना है हमें, जो ब्लड सेल होता है अपने नोट करके ये ध्यान ही रखना, इसको नोट करके ही लिखवा देता हूं मैं, है ना। ये चीज आप इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि ब्लड सेल के क्वेश्चंस डायरेक्ट हमसे कभी-कभी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो देखो बेटा, ब्लड सेल्स में बस ये चीजें इंफॉर्मेशन ध्यान रखनी है। जो ब्लड सेल होता है अपना, ब्लड सेल, ब्लड सेल जो है ना, ये है blood cell has been found, has been found, दिख रहा है ना clearly, blood cell has been found to be, found to be isotonic, blood cell has been found to be isotonic, isotonic with, किसके साथ isotonic है, नॉर्मल सैलाइन सॉल्यूशन। ठीक है, तो ये क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है कि blood cell has been found to be isotonic with, तो आपको ध्यान रखना है किसके साथ isotonic होता हो, normal saline solution. Normal saline solution का मतलब क्या है, नॉर्मल सैलाइन सॉल्यूशन का मतलब है ऐसा सॉल्यूशन दैट इज, ऐसा सॉल्यूशन जिसकी मोलरिटी 0.16 मोलर NaCl solution. ठीक है, तो ब्लड सेल जो होता है isotonic होता है किसके साथ, नॉर्मल सैलाइन सॉल्यूशन, और सैलाइन सॉल्यूशन का मतलब 0.16 मोलर NaCl solution, या इसको अगर मान लो हम लोग अगर परसेंट डब्ल्यू बाई वी में बोलें तो ये अप्रोक्सीमेटली होता है 0.9% W by V of NaCl solution. ठीक है, तो बेटा इन्फॉर्मेशन ध्यान रखिएगा, ब्लड सेल जो है वो isotonic होता है किसके साथ, नॉर्मल सैलाइन सॉल्यूशन से, और नॉर्मल सैलाइन सॉल्यूशन की मोलरिटी कितनी होती है, 0.16 मोलर अप्रोक्सीमेट बता रहा हूँ ना, और परसेंट डब्ल्यू बाई वी में बोला जाए तो अप्रोक्सीमेट 0.9% डब्ल्यू बाई वी के बराबर होती है। हमें पता ही है मोलरिटी निकाल सकते हैं ना हम लोग, मोलरिटी इज इक्वल टू क्या पढ़ा है हमने, percent W by V into ten, ठीक है, divided by molar mass of solute. ये तो डायरेक्ट फॉर्मूला बताया ना मैंने निकालने का। परसेंट डब्ल्यू बाई वी बताता है हंड्रेड एम एल में, उसको दस से मल्टीप्लाई करते ही एक हजार एम एल में हो जाएगा मास। तो एक हजार एम एल में अगर मास मिल गया तो उसको मोलर मास से डिवाइड करते एक हजार एम एल में क्या मिल जाएगा, मोल्स, और वही क्या होती है, मोलरिटी। तो अगर यहाँ से चेक करना चाहो तो चेक कर सकते हो। देखो अगर जीरो पॉइंट नाइन यहाँ पे रख दिया जाए परसेंट डब्ल्यू बाई वी की जगह पे into ten divided by molar mass of solute N A C L, N A C L का मोलर मास कितना होता है, फिफ्टी एट पॉइंट फाइव। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो अप्रोक्सीमेटली zero point one five three के आसपास समथिंग आता है। तो हम लोग अप्रोक्सीमेटली इसको जनरली zero point one six molar books में दिया रहता है, तो आप ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो ये हमारा एक इन्फॉर्मेशन, ये चीज़ हमें ध्यान रखना है। तो जो ऑस्मोटिक प्रेशर ऑफ ब्लड अगर कभी हमसे पूछ ले, ऑस्मोटिक प्रेशर ऑफ ब्लड, तो ये ध्यान रखिएगा अप्रोक्सीमेट इसका आंसर हमेशा कितना देना है, क्योंकि ब्लड के क्वेश्चन आ चुके हैं एग्जाम में, है ना, डायरेक्ट ब्लड का ऑस्मोटिक प्रेशर वगैरह पूछा है, तो zero point nine percent W by V of N A C L, ठीक है बेटा। तो ये ध्यान रखिएगा, ऑस्मोटिक प्रेशर ऑफ ब्लड जो होता है वो zero point nine percent W by V of किसके होता है, एन ए सी एल के, ठीक है। अब थोड़ा सा मैं ये समझाऊं अगर आपको कि अगर ब्लड सेल को क्या होगा, अगर हमने hypotonic या hypertonic Solution के अंदर ब्लड सेल को hypotonic में डाल दिया तो क्या होगा, अगर ब्लड सेल को हमने hypertonic के अंदर डाल दिया तो क्या होगा, है ना। तो उसे जरा सा समझते हैं, तो उससे भी मैं बता देता हूँ यहाँ पे। When when blood cell when blood cell is placed is placed in hypertonic solution, blood cell is placed in hypertonic solution, कहाँ पे रख दिया जाएगा उसको? hypotonic Solution में। तो किस सॉल्यूशन में डालना है? hypotonic. hypotonic Solution में डालने का मतलब उसका, उस सॉल्यूशन का ऑस्मोटिक प्रेशर क्या है? ज्यादा। hypotonic Solution में डालने का मतलब हो गया कि उस सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन जो होगा, वो कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन क्या होगा? डेट विल बी, जो कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन होगा that will be greater than, किससे ज्यादा होगा? नॉर्मल सैलाइन सॉल्यूशन से, मतलब that will be greater than 0.9% W by V N A C L, इससे ज्यादा रहेगा, है ना। तो अगर इससे ज्यादा सॉल्यूशन का रहेगा, when blood cell is placed in hypertonic solution, hypertonic solution का मतलब ऐसा सॉल्यूशन जिसका 0.9% W by V N A C L से क्या है, ज्यादा है कंसेंट्रेशन, तो उसको hypotonic बोलते हैं। बताया तो मैंने hypotonic का मतलब क्या है? hypotonic का मतलब solution having more osmotic pressure than other solution. तो ब्लड सेल के जो सॉल्यूशन का ऑस्मोटिक प्रेशर है उससे क्या है, वो कंसेंट्रेशन ज्यादा रखा है अगर उसने, तो उसको hypotonic बोलेंगे। तो क्या होगा, hypotonic Solution के अंदर अगर उस चीज को डालोगे तो वाटर क्या होगा, है ना, ब्लड सेल से बाहर निकल आएगा, क्योंकि बाहर का सॉल्यूशन हाई ऑस्मोटिक प्रेशर पे है ना, तो मूवमेंट तो हमेशा लेस से हाई की तरफ होता है ना। तो when blood cell is placed in hypertonic solution, तो हम लोग बोलेंगे water will, water will flow out of cell, water will flow out of cell, water क्या होगा, वहाँ से बाहर निकल जाएगा, and cell will shrink, cell क्या हो जाएगा, श्रिंक हो जाएगा हमारा, ठीक है ना। सेल उस समय क्या हो जाएगा, श्रिंक हो जाएगा। और दूसरी चीज, अगर यही चीज क्या हो, मतलब हमने ब्लड सेल को उठा के hypotonic में डाल दिया, hypotonic में मतलब बाहर का कंसंट्रेशन क्या था ज्यादा, तो मूवमेंट तो हमें पता है लेस कंसंट्रेशन से किधर होता है, मोर कंसंट्रेशन की तरफ, तो वाटर कहाँ से बाहर निकल के आएगा, सेल से बाहर निकल के आएगा, flow out of cell, cell से बाहर निकल के आएगा, और सेल कैसा हो जाएगा, श्रिंक हो जाएगा, क्योंकि बाहर का सॉल्यूशन hypotonic था, तो ब्लड सेल श्रिंक हो जाएगा उस केस में। और दूसरी, अगर दूसरी बात करें, अगर when, when blood cell is placed in hypotonic solution, किसके अंदर रखा है अब हमने, hypotonic Solution के अंदर। hypotonic Solution का मतलब क्या होगा, उस कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन, जो कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन है, hypotonic होने का मतलब उसका कंसंट्रेशन क्या होगा, कम होना चाहिए ब्लड सेल के कंसंट्रेशन से, that is less than 0.9% W by V NaCl solution, इससे उसका कंसंट्रेशन क्या हो, कम हो अगर, तो उस तरीके के सॉल्यूशन को हम लोग क्या बोलेंगे, hypotonic Solution. तो अगर उसको हमने hypotonic Solution में डाल दिया तो उस केस में क्या होगा, उस केस में वाटर जो है, है ना, सॉल्यूशन hypotonic है और ब्लड सेल hypertonic हो गया, तो hypotonic के केस में मूवमेंट कहाँ से होगा, अब देखो कंसंट्रेशन सॉल्यूशन का कम है तो लेस कंसंट्रेशन से मोर कंसंट्रेशन की तरफ, मतलब अब सॉल्यूशन में से सॉल्वेंट पार्टिकल्स किसमें जाएँगे, ब्लड सेल्स के अंदर की तरफ मूव होंगे। तो इसका मतलब अब क्या होगा, अब स्वेलिंग होगा। तो हम लोग ये लिखेंगे water will flow inside, water will flow inside the cell, water will flow inside the cell and cell will, cell will क्या होगा, स्वेल अप, फूल जाएगा वो, है ना, सेल विल स्वेल अप। तो आई होप कि समझ गए बेटा क्या करना है ना। तो उस समय फ्लो इनसाइड द सेल होगा, तो वो डिपेंड करता है सॉल्यूशन कौन सा आप ले रहे हो। अगर बाहर hypotonic लिया है, जैसे इसको अगर डायग्राम के फॉर्म में मैं समझाऊं तो देखो डायग्राम के फॉर्म से भी समझते हैं जरा सा। सपोज करो ये फर्स्ट सॉल्यूशन ले लिया मैंने, इस कंटेनर के अंदर सॉल्यूशन जो रखा है, ये सॉल्यूशन जो है नॉर्मल कोई सॉल्यूशन लिया हमने, उसके अंदर ये ब्लड सेल्स को डाला है हमने, ब्लड सेल को। अगर मैं बोल रहा हूँ कि ये ब्लड सेल जो है इसका जो कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन है, ये कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन है, ये कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन अगर सपोज करो मैंने कह दिया कि this concentration of solution is equal to zero point nine percent W by V N A C L, तो क्या होगा बताओ। अगर मैंने ये कह दिया कि ये जो सॉल्यूशन है इसका कंसंट्रेशन 0.9% ये ब्लड सेल है हमारा, ठीक है ना, ब्लड सेल, तो अगर ये इस सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन 0.9% डब्ल्यू बाई वी एन ए सी एल के बराबर है तो क्या, क्या समझ में आता है आपको, जितना एच टू ओ, जितना एच टू ओ का सॉल्वेंट इधर अंदर से सॉल्यूशन से अंदर की तरफ जाएगा उतना ही अंदर से बाहर की तरफ होगा, मतलब सॉल्वेंट पार्टिकल्स का मूवमेंट तो होगा ही ब्लड सेल के थ्रू, और कंसंट्रेशन चूँकि दोनों तरफ का हमने क्या ले लिया है सेम, तो अगर कंसंट्रेशन सेम ले लिया है तो जितना बाहर जाएगा उतना ही अंदर जाएगा, तो इस तरीके का सॉल्यूशन कैसा है, isotonic Solution कहलाएगा ना ये हमारे लिए। isotonic का मतलब क्या बताया था मैंने, isotonic Solution मतलब ऐसा सॉल्यूशन जिसमें दोनों तरफ का कंसंट्रेशन क्या हो सेम, ब्लड सेल का भी वही कंसंट्रेशन है और बाहर जो मैंने सॉल्यूशन रखा है उसका कंसंट्रेशन भी ब्लड सेल के बराबर ही डाला है। तो इस तरीके का सॉल्यूशन क्या है, isotonic Solution. और isotonic Solution के केस में ब्लड सेल में ना ही तो स्वेलिंग होगी ना ही तो श्रिंकिंग होगी और नॉर्मल तरीके से रहेगा, ठीक है। दूसरी चीज क्या हो सकती थी जो सेकेंड कंडीशन हो सकता था कि इस सॉल्यूशन के अंदर ब्लड सेल को अगर हमने डाला है तो ब्लड सेल थोड़ा सा श्रिंक हो गया इस तरीके से। श्रिंक कब होगा? श्रिंक तभी हो सकता है जब ब्लड सेल के अंदर से खुद क्या निकल जाए बाहर, एच टू ओ। ये कोई सॉल्यूशन है अपना, और इस ब्लड सेल से बाहर क्या निकल जाएगा, एच टू ओ। अगर इस ब्लड सेल से बाहर निकलेगा, अब एच टू ओ इस ब्लड सेल से बाहर कब निकलेगा, अगर इस कंटेनर का कंसंट्रेशन जिसके अंदर रखा गया है इसका कंसंट्रेशन सपोज करो इस बार मैंने कहा zero point nine percent W by V N A C L से ज़्यादा है। इस सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन क्या है, zero point nine percent W by V N A C L से क्या है, ज़्यादा। तो चूंकि बाहर का कंसंट्रेशन ज़्यादा है, अंदर का कंसंट्रेशन ये ब्लड सेल है, ये ब्लड सेल अपना है ना, तो ब्लड सेल क्या हो जाएगा हमारा, श्रिंक हो जाएगा अब इस केस में, है ना। जैसे पहले सर्कुलर दिखाया मैंने, बाद में वो क्या हो गया, श्रिंक हो गया, क्योंकि एच टू ओ क्या होगा, इस ब्लड सेल से निकल के कहाँ चला जाएगा, सॉल्यूशन में, क्योंकि हमेशा लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन की तरफ मूवमेंट होता है ना, तो ब्लड सेल का कंसंट्रेशन कम है और बाहर के सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन क्या है, ज़्यादा, तो इसका मतलब श्रिंक हो जाएगा। और श्रिंक होने के केस में इसका मतलब ये सॉल्यूशन को किस तरीके का सॉल्यूशन बोलेंगे हम लोग, तो this solution is called hypertonic solution, क्योंकि इसका कंसंट्रेशन ज़्यादा हो गया ना, hypotonic, तो ये वाला हमारे लिए hypotonic Solution है। तो देखो मैंने अभी बताया hypotonic Solution में क्या होगा, फ्लो आउट ऑफ सेल होगा और सेल क्या हो जाएगा, श्रिंक हो जाएगा, तो ये hypotonic Solution हो गया। तो hypotonic के अंदर क्या हो जाएगा, श्रिंकिंग हो जाएगी। और एक और केस हो सकता है लास्ट क्या, कि ब्लड सेल को, ये इवन मैं आपको ब्लड सेल के ऊपर एग्जांपल लेके समझा रहा हूँ, आप किसी भी, है ना, जनरली मैंने एग्जांपल किसका लिया, ब्लड सेल का। आप किसी भी सॉल्यूशन के ऊपर क्वेश्चन कभी भी आए श्रिंकिंग क्या स्वेलिंग का, तो यही कॉन्सेप्ट देखना है कि श्रिंक हो रहा है कि स्वेल हो रहा है। और एक और मैं दिखा रहा हूँ कंडीशन, इसमें सपोज करो कि ऐसे ब्लड सेल थोड़ा सा क्या हो गया, स्वेल हो गया। और स्वेल कब होगा, जब इसके अंदर खुद क्या होगा, सॉल्यूशन के अंदर से क्या जाएगा, एच टू ओ। अब मैंने ब्लड सेल को ऐसे सॉल्यूशन में डाला जिसका कंसंट्रेशन क्या है, कम। सपोज करो इसका कंसंट्रेशन, सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन इस पर लेस देन है zero percent, zero point nine percent W by V N A C L से। अगर ये कंसंट्रेशन कम है, किसका, बाहर वाला कंसंट्रेशन कम है, बाहर का सॉल्यूशन का अगर कंसंट्रेशन कम है जीरो पॉइंट नाइन परसेंट से, तो ये लेस कंसंट्रेशन है, अंदर का कंसंट्रेशन क्या हो गया, मोर। तो from less concentration to more concentration movement होता है, मतलब अब सॉल्यूशन से कुछ एच टू किस में जाएगा, उस ब्लड सेल में, और ब्लड सेल की क्या हो जाएगी, पहले छोटा था अब ये स्वेल होके थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। इसका मतलब इस सॉल्यूशन को कैसा सॉल्यूशन बोलोगे, इसका चूंकि ऑस्मोटिक प्रेशर कम है तो इसको बोलेंगे हम लोग hypotonic Solution. ठीक है बेटा, तो आई होप कि ये क्लियर हो गया होगा एग्जाम्पल किस तरीके से करना है। तो केवल मैंने ब्लड सेल पे आपको बताया, इवन ब्लड सेल पे ही नहीं, किसी के ऊपर भी आपको ऐसा कोई क्वेश्चन बने स्वेलिंग का, है ना, श्रिंकिंग का, श्रिंक होना या स्वेल होने का, अगर सेम टू सेम रहेगा तो, तो isotonic हो जाएगा, श्रिंक हो जाएगा तो hypertonic, और स्वेल हो जाएगा तो hypotonic, बाहर वाला सॉल्यूशन होगा, ठीक है। तो इस हिसाब से इस, इसके ऊपर आप किसी भी क्वेश्चन में अगर कभी आए स्वेल होना, श्रिंक होना, तो यही कॉन्सेप्ट लगा के देखना है कि आखिर फ्लूइड बाहर जा रहा है कि बाहर से अंदर जा रहा है ना, आखिर लॉस ऑफ फ्लूइड हो रहा है कि गेन ऑफ फ्लूइड हो रहा है, तो और कहाँ से किस तरफ हो रहा है, तो उस हिसाब से हम लोग डिसाइड करते हैं कि वो सॉल्यूशन किस तरीके का कहलाएगा। तो ठीक है, तो अब नेक्स्ट न्यूमेरिकल हम लोग ले लेते हैं। न्यूमेरिकली पार्ट हमारा थोड़ा बचा isotonic का, तो isotonic में न्यूमेरिकल दो ही तरीके के बनते हैं, उन दोनों को मैंने नेक्स्ट पार्ट में करा रहा हूँ। तो चलो देखो, जो isotonic Solution के लिए मैंने बताया तीन फॉर्मूले हमको ध्यान रखना है। अगर दोनों नॉन इलेक्ट्रोलाइट है तो दोनों का कंसंट्रेशन बराबर करो, एक नॉन इलेक्ट्रोलाइट है एक इलेक्ट्रोलाइट है तो जिधर इलेक्ट्रोलाइट है उधर आई से मल्टीप्लाई कर लो, और अगर दोनों सॉल्यूशन, सॉल्यूशन वन और सॉल्यूशन टू दोनों इलेक्ट्रोलाइट वाले होंगे तो दोनों में आई का रोल आएगा। तो फाइनली तो मैंने कहा था यही ध्यान रखा करो, है ना, ये वाला फॉर्मूला ध्यान रखो। अगर किसी में इलेक्ट्रोलाइट नहीं है, ग्लूकोज है जैसे, तो आई की वैल्यू वन रख दो, और मान लो एन ए सी एल है तो आई की वैल्यू कितनी रख दो, दो रख दो, एम जी सी एल टू है तो तीन रख दो। तो इस तरीके के न्यूमेरिकल्स कैसे आते हैं, isotonic पे न्यूमेरिकल आते हैं, तो मैं उसे नेक्स्ट इसमें दिखा रहा हूँ किस तरीके से करना है आपको न्यूमेरिकल। तो देखिए, जैसे फर्स्ट प्रॉब्लम दो ही तरीके के इसके ऊपर न्यूमेरिकल आपको मिलेंगे, दोनों मैं करवा देता हूँ, है ना। जैसे फर्स्ट प्रॉब्लम दे रहा है five percent W by V solution of W by V solution of a unknown solute, five percent W by V solution of an unknown solute is, is isotonic, is isotonic with six percent W by V solution of glucose. ठीक है, हमसे बोला है five percent W by V solution of an unknown solute is isotonic with six percent W by V solution of glucose. और क्वेश्चन हमसे यही पूछ रहा है determine molar mass, determine molar mass of unknown solute, determine molar mass of unknown solute. उसका क्या निकालना आपको, मोलर मास। एक यही प्रॉब्लम बनता है, जो भी आप isotonic के प्रॉब्लम देखना उनमें हमेशा क्या निकालने के लिए देगा, molar mass of unknown solute, है ना। isotonic के प्रॉब्लम में यही देगा molar mass of unknown solute. जब तक हमें सोल्यूट के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है तो उस अननोन सोल्यूट को हमेशा उसका वांट हॉफ फैक्टर आई कितना लिया करो बेटा, वन ले लिया करो, ठीक है ना, ये ध्यान रखना, ये फिक्स्ड है।
ये याद ही रखिए इस चीज को, कभी भी अननोन सोल्यूट आए तो सर उसका वन टफ फैक्टर क्या होगा, तो उसके वन टफ फैक्टर को हमेशा कितना लेना आपको, वन ले लेना है। अब क्वेश्चन को पढ़ो, क्वेश्चन आसान है बिल्कुल, है ना, ऐसे आसान से क्वेश्चंस होते हैं। बोल रहा है हमें zero point five percent W by V solution of unknown. तो पहले तो ये देखो कंसंट्रेशन मतलब ये सी वन हो गया एक तरीके का, ये तो हम लोग निकाल लेंगे ना, अभी निकालेंगे इसे। अननोन सोल्यूट इज isotonic, कौन सा वर्ड आया, isotonic वर्ड पे ध्यान देना है। isotonic होने का मतलब पाई वन बराबर पाई टू, और इनडायरेक्टली बोले तो सी वन बराबर सी टू। और इसको भी मैंने और बताया कि और अच्छे से क्या ध्यान रखो, आई वन सी वन बराबर आई टू सी टू, ये याद कर लो, क्योंकि अगर आई की वैल्यू वन हो जाएगी तो अलग बात है, और नहीं होगी तो फिर वैल्यू को रख देंगे। Isotonic with six percent W by V मतलब सी टू। तो बेटा मैंने बताया था कंसंट्रेशन मतलब हमेशा हमें क्या लेना होता है, मोलरिटी लेना होता है। कंसंट्रेशन का मतलब मोलरिटी। और मैंने बोला था परसेंट डब्ल्यू बाई वी वाले खूब क्वेश्चंस मिलते हैं, तो परसेंट डब्ल्यू बाई वी का डायरेक्ट फॉर्मूला भी बताया। Percent W by V hundred M L में मास बताता है, सौ से दस से मल्टीप्लाई करते ही वन थाउजेंड एम एल में मास हो जाएगा, और डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, मोलर मास ऑफ सोल्यूट। तो जैसे डिवाइड करते हैं तो क्या आ जाता है, मोल्स आ जाता है एक हज़ार एम एल में। तो ये कंसंट्रेशन का फॉर्मूला है ten into percent W by V divided by molar mass of solute. तो बस कंसंट्रेशन मिल जाएगा, यहाँ से सी वन यहाँ से सी टू, और दोनों को बराबर रखना है। तो मैंने बताया क्या isotonic है ना, तो फॉर isotonic के लिए क्या लगा दोगे, फॉर isotonic Solution में क्या लगा देंगे हम लोग, आई वन सी वन बराबर आई टू सी टू, ये लगा दिया करो हमेशा, ठीक है ना, क्योंकि दोनों तरफ ऑस्मोटिक प्रेशर सेम होगा, इनडायरेक्टली कंसंट्रेशन सेम होगा। I one मान लो मैंने ग्लूकोज को ले लिया, कौन सा दिया, ग्लूकोज का दिया है ना, तो ग्लूकोज सॉल्यूशन को मैंने सेकंड माना है और फर्स्ट को अननोन माना है। तो अननोन के लिए मैंने तो बताया हमेशा आई की वैल्यू कितना ले लिया करो, वन इंटू कंसंट्रेशन कितना लोगे, five percent W by V का मतलब कितना लिखोगे, टेन इंटू, देखो फॉर्मूले, ten into five divided by molar mass of unknown solute, तो अननोन है हमारे लिए, ये चीज अननोन है, is equal to I two कितना होगा, तो किसके साथ वो isotonic है, ग्लूकोज के साथ, तो ग्लूकोज का आई तो हमें पता ही है ना कितना होता है, वन ही होता है ग्लूकोज का आई, तो आई टू की जगह पे भी वन रख दो, इंटू सी टू की जगह पे कितना रखोगे, ten into percent W by V दिया है क्या ग्लूकोज का कितना, six divided by molar mass of glucose कितना होता है बेटा, सिक्सटी होता है, नहीं ग्लूकोज का मोलर मास कितना होता है वन एटी, यूरिया का सिक्सटी होता है ना, ग्लूकोज का मोलर मास कितना वन एटी। देखो एकदम आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं ये। देखो टेन से टेन भी कट गया, वन वन का तो कोई रोल ही नहीं है यहाँ पे, तो यहाँ से मोलर मास ऑफ सोल्यूट किसके बराबर आ जाएगा, सीधा सीधा molar mass of solute is equal to five into one eighty divided by six, तो ये कितना हो जाएगा थर्टी, और थर्टी फाइव जा करेंगे तो कितना आ जाएगा वन फिफ्टी ग्राम।
तो 150 ग्राम इज द आंसर, खत्म, ठीक है। तो तुरंत हो जाते हैं isotonic वाले क्वेश्चन। जब भी isotonic वाला प्रॉब्लम आए, है ना, तो उनके बस कंसंट्रेशन को क्या करना होता है, बराबर। और देखो ना, इसमें कुछ करना ही नहीं था, ये ओरली हो जाते हैं क्वेश्चन। 5% डब्ल्यू बाई वी का मतलब हमें पता है कंसंट्रेशन के फॉर्म में जब मोलरिटी निकालने जाएँगे तो 10 into percent W by V upon molar mass of solute आएगा। और दूसरी तरफ का भी concentration percent W by V में दिया है, तो देखो ना ये 10 से 10 तो कटना ही कटना था, मतलब सिंपली क्या हो गया 5, सिंपली क्या हो गया फाइव, यहाँ कर देता हूँ देखो, सिंपली हो गया 5 divided by unknown molar mass is equal to 5 जो दिया है divided by unknown molar mass is equal to 6 divided by किसका दिया है, ग्लूकोज का 180। देखो यहाँ से सीधे एम आ जाएगा, है ना। तो मतलब लगाने का अप्रोच तो यही होता है, है ना, लेकिन आप तुरंत ओरली भी ऐसे सवालों को कर सकते हैं। तो एग्जाम में isotonic के भी क्वेश्चंस हैं कुछ, तो ऑस्मोटिक प्रेशर के ज्यादातर प्रॉब्लम है एग्जामिनेशन में, ठीक ना। तो आप ऑस्मोटिक प्रेशर को ध्यान से अच्छे से पढ़ के जाओ पूरा टॉपिक, क्योंकि इसके ऊपर ज्यादा प्रॉब्लम डाले हैं मैंने थ्योरेटिकली और न्यूमेरिकली भी। तो एक तो पहला प्रॉब्लम इस तरीके का आएगा जिसमें आपसे क्या पूछ लेगा कि उस सॉल्यूट का क्या बताइए, अगर isotonic है तो मोलर मास निकालिए अननोन सॉल्यूट का मोलर मास। सेकंड तरीके का जो प्रॉब्लम बनता है वो पूछता है हमसे डिग्री ऑफ डिसोसिएशन के टाइप का पूछेगा, जिसमें वन टफ फैक्टर आई का रोल आ जाएगा, ठीक है ना। Even molar mass degree I की वैल्यू को डाल के भी निकाल सकते थे, तो वो वाले भी प्रॉब्लम्स मिल सकते हैं आपको। तो एक तो पहला अननोन सॉल्यूट का मोलर मास वाला मिलेगा और सेकंड टाइप का प्रॉब्लम मिलेगा जिनके अंदर क्या मिलेगा हमें डिग्री ऑफ डिसोसिएशन कैलकुलेट करवाएगा। तो चलो सेकंड प्रॉब्लम भी ले लेता हूं मैं। देखो नेक्स्ट टाइप का जो प्रॉब्लम बन सकता है वो कैसे बनेगा, zero point zero zero four molar solution of solution of N A two S O four, N A two S O four is isotonic, is iso, ये जेई 2004 का क्वेश्चन है, ठीक है ना। बहुत सिंपल से क्वेश्चन होता है isotonic के। 0.004 molar solution of N A two S O four is isotonic with 0.01 molar solution of glucose, solution of glucose, ठीक है, एट सेम टेम्परेचर। टेम्परेचर तो सेम ही रखेगा, है ना, क्योंकि टेम्परेचर सेम नहीं रखेगा तो ऑस्मोटिक प्रेशर की वैल्यू क्या होगी, बदलने लगेगी ना। एट सेम टेम्परेचर तो हमसे बोला calculate, calculate degree of dissociation, calculate degree of dissociation, bracket में अल्फा जिसको बोलते हैं, calculate degree of dissociation of N A two S O four. क्या निकालो, N A two S O four का डिग्री ऑफ डिसोसिएशन निकालो। तो ये दो ही तरीके के प्रॉब्लम आएंगे, या तो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन का पूछ लेगा हमसे, या तो सिंपल तरीके का हमसे प्रॉब्लम पूछेगा। तो कैसे करना है इसमें, कुछ नहीं करना है। देखो 0.004 मोलर सॉल्यूशन, मतलब हम लोग इसको सी वन कह दें क्या, सी वन मान लेता हूँ। Of N A two S O four, N A two S O four हमें दे दिया, इलेक्ट्रोलाइट है। अब इलेक्ट्रोलाइट है तो जाहिर सी बात है इसका आई निकल के आएगा कितना होगा, दो और एक तीन। लेकिन क्वेश्चन में हमसे तो पूछ ही लिया है क्या उसने, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, मतलब इसके आई की वैल्यू को हम डायरेक्ट नहीं, हम लोग फॉर्मूला लगाएंगे कौन सा, one plus N minus one into alpha से रखना पड़ेगा, तभी तो अल्फा निकालेंगे हम लोग। isotonic जरूर दे दिया, isotonic मतलब कंसंट्रेशन सेम करना है, आई वन सी वन बराबर I two C two with zero point one molar solution of glucose, मतलब ये हमें क्या दे दिया इसने, ये मान लो इसको I one लिख देता हूँ, ये हमारे लिए सी टू हो गया, zero point one molar solution of glucose देते ही ग्लूकोज की वजह से आई टू की वैल्यू कितनी ले लूंगा मैं, वन ले लूंगा बस। तो अब देखो प्रॉब्लम सॉल्व है, दो चीजें दी हैं, एक तो दिया है N A two S O four, ठीक है, और दूसरी चीज क्या दी है हमको, ग्लूकोज। ये दोनों आपस में isotonic हो रहा है ना, तो N A two S O four की बात करूं अगर मैं, तो N A two S O four के लिए एन की वैल्यू कितनी होगी, तीन, दो सोडियम आयन और एक सल्फेट आयन, तीन। लेकिन इस क्वेश्चन में हमसे अल्फा ही अननोन किया उसने, अगर अल्फा पूछा है तब तो निकालना पड़ेगा, नहीं पूछा है तो अल्फा की वैल्यू कितना ले लेते हैं, वन ले लेते हैं हम लोग, है ना। तो एन और इसकी हेल्प से हम लोग क्या निकाल लेते हैं, इसका आई, इसको फर्स्ट मान लेता हूं तो I one हो जाएगा, क्या फॉर्मूला था, one plus N minus one into alpha, ये तो डिसोसिएट ही होगा ना जाके, तो कितना हो जाएगा one plus three minus one alpha, मतलब वन प्लस टू अल्फा, ठीक है ना। तो I one की वैल्यू हो गई वन प्लस टू अल्फा। अब ग्लूकोज की बात करूं तो ग्लूकोज का आई कैलकुलेट ही नहीं करना है, ग्लूकोज को मान लो सेकंड मान लेता हूं, तो आई टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी ग्लूकोज के लिए, वन हो जाएगी। अच्छा, इसका कंसंट्रेशन की भी बात कर लें तो सी वन कितना दिया था, zero point zero zero four, और इसके कंसंट्रेशन की बात करूं अगर मैं, इसके आई की वैल्यू में कुछ कैलकुलेशन नहीं है, ग्लूकोज का तो वन होता है ना। कंसंट्रेशन की बात करूं तो कंसंट्रेशन कितना दिया है, zero point zero one molar दिया है। तो बस बेटा काम हो गया। देखो I one सी वन चाहिए isotonic के क्वेश्चंस के लिए, I one सी वन बराबर आई टू सी टू बस लगा देना है। उस फॉर्मूले में कुछ भी अननोन करें, बस फॉर्मूला इसी से जाना है। अगर वो नॉन इलेक्ट्रोलाइट है तो आई की वैल्यू कितनी हो जाया करेगी, वन, वन हो जाएगी। और अगर वो इलेक्ट्रोलाइट रहेगा तो आई की वैल्यू हम लोगों को निकालनी पड़ सकती है। जैसे इसमें तो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन पूछ लिया, तो इसलिए आई को क्या लिखेंगे, one plus N minus one into alpha के फॉर्म में। अब बस सॉल्व कर लो बेटा, isotonic है ना, तो फॉर isotonic क्या लिखेंगे, फॉर isotonic Solution क्या लिखोगे बोलो, I one सी वन बराबर आई टू सी टू। हमेशा यही लगाया करो, है ना, जब आई की जरूरत नहीं पड़ेगी तो कितना हो जाया करेगा, one. I one C one बराबर I two C two, I one की जगह पे कितना, one plus two alpha, C one की जगह पे कितना, zero point zero zero four, I two की जगह पे कितना, वन इंटू सी टू की जगह पे जीरो पॉइंट जीरो वन, ठीक है ना। तो हमें तो अल्फा निकालना है, तो यहाँ से one plus two alpha is equal to क्या हो जाएगा, इसको ले जाकर डिवाइड कर दें तो zero point zero one divided by zero point zero zero four. अब ऊपर नीचे एक हज़ार से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर तो कितना हो जाएगा दस, और नीचे कितना हो जाएगा फोर। फिर यहाँ से और सिंप्लीफाई करो अगर, तो क्या होने वाला है देखो, और सिंप्लीफाई करते हैं थोड़ा, तो two alpha is equal to कितना आएगा, तो यहाँ से two alpha is equal to कितना हो जाएगा, two alpha is equal to ten by four minus one, मतलब कितना हो जाएगा टेन माइनस फोर बाई, सही कर रहा हूँ ना, टेन बाई फोर माइनस ये वन हो गया, तो ये हो जाएगा सिक्स बाई फोर, कितना हो जाएगा सिक्स बाई फोर। तो अगर ये सिक्स बाई फोर हो रहा है तो सिक्स बाई फोर के हिसाब से two alpha is equal to six by four, तो alpha is equal to six by eight हो जाएगा ना, ये दो नीचे जाके एट कर देगा, तो अल्फा इज इक्वल टू कितना सिक्स बाई एट, और सिक्स बाई एट को और सिंप्लीफाई करें तो इसको क्या थ्री बाई फोर लिख सकते हैं, तो थ्री बाई फोर के हिसाब से अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री बाई फोर का मतलब कितना होता है पॉइंट सेवन फाइव ना, फोर बाई थ्री मतलब कितना जीरो पॉइंट सेवन, क्या हो रहा है थ्री बाई फोर का मतलब zero point seven five, three by four मतलब जीरो पॉइंट सेवन फाइव, और जीरो पॉइंट सेवन फाइव को अगर परसेंटेज में कोई पूछे तो इसको कितना बोलेंगे सेवेंटी फाइव परसेंट। तो हमारा सवाल यही था डिग्री ऑफ डिसोसिएशन बताइए, तो हमारा परसेंटेज में आंसर पूछेगा तो कितना सेवेंटी फाइव परसेंट, ये अल्फा ही निकालना था ना, तो परसेंटेज में पूछेगा तो सेवेंटी फाइव परसेंट, और डेसिमल में अगर पूछेगा तो जीरो पॉइंट सेवन फाइव। तो आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है, isotonic के भी problems में कुछ मुश्किल नहीं होता, बस आपको कंसंट्रेशन दोनों तरफ का क्या करना होता है बराबर करना होता है, और problems को लगा दो। मोलर मास वाला भी एक क्वेश्चन करवा दिया मैंने, और एक क्वेश्चन डिग्री ऑफ डिसोसिएशन का करा दिया। इन दो प्रॉब्लम के अलावा कोई प्रॉब्लम isotonic पे मिलने वाला नहीं है। तो अब हम लोग एक और टॉपिक देखते हैं नया, Types of Solution। तो मैंने आपको पढ़ा ही था ideal and non ideal solution कैसे होते हैं, क्या होते हैं, थोड़ा सा है ना board, board point of view से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बोर्ड में हमसे कभी Solid in Solid Solution के बारे में पूछ लेता है, Solid in Liquid के बारे में पूछ लेता है, तो उसको मैं नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करता हूँ। और गैस इन लिक्विड्स वाला जो है वो हमारा हेनरी लॉ है, उसको भी उसी Types of Solution में ही मैं ले लेता हूँ, तो नेक्स्ट पार्ट में लेता हूँ मैं। तो बेटा हमने ऑस्मोटिक प्रेशर का टॉपिक भी कंप्लीट कर लिया, हमने सारे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कंप्लीट कर लिए, relative lowering in vapour pressure, elevation in boiling point, depression in freezing point और ऑस्मोटिक प्रेशर, चारों कंप्लीट हो गए हैं। अब चैप्टर हमारा खत्म ही हो जाएगा, ठीक है। बस अब एक दो चीजें और छोटी-छोटी चीजें बची हैं बचाने को, जैसे हेनरी लॉ बचा हुआ है अपने पास एक, और एक ओस्टवाल्ड वॉकर मेथड से कैसे relative lowering of vapour pressure का कैलकुलेशन होता है, ठीक है। तो बस दो ही चीजें बची हैं अपने पास। तो आई होप कि मुझे लग रहा है दो लेक्चर और लगेगा, एक लेक्चर हेनरी लॉ में जाएगा, एक लेक्चर ओस्टवाल्ड वॉकर्स प्रोसेस में जाएगा। तो अब मैं नेक्स्ट टॉपिक ले लेता हूँ। ये छोटे मोटे टॉपिक्स हैं जो हमें बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, बोर्ड में इनसे क्वेश्चंस आ जाते हैं जनरली। तो मैं नेक्स्ट ले लेता हूँ Types of Solution।
अब ये वो आइडियल नॉन आइडियल वाला टाइप का नहीं है ना, ये अलग टाइप का है, जैसे solid in liquid, liquid in liquid, gas in liquid, उस टाइप के सॉल्यूशन। तो टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन मैं ले रहा हूँ। तो इसमें देखो सबसे पहले टाइप का जो सॉल्यूशन हमें बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है जनरली, है ना, थ्योरेटिकली थोड़ा थोड़ा पूछ लेता है। पहला सॉल्यूशन है Solid in Solid, कि Solid in Solid Solution क्या होता है, है ना। तो Solid in Solid Solution बेटा पॉसिबल है क्या, Solid में Solid का सॉल्यूशन होना? तो Solid में Solid, जैसे ये दो Solid हैं अगर, तो इन दोनों Solid में कोई सॉल्यूशन बनने वाला नहीं है ना। तो Solid in Solid Solution possible होता है। डी ब्लॉक में इसको हम लोग डिटेल्स में पढ़ते हैं। डी ब्लॉक एलिमेंट्स में जो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स होते हैं उनकी ऑलमोस्ट साइज क्या होती है, सेम होती है, तो वो दूसरे एक दूसरे को क्या कर देते हैं, रिप्लेस कर देते हैं। एलॉय का नाम सुना है, एलॉय बनाना है ना, जो भी हमारे ऑर्नामेंट्स बनते हैं, जो भी आभूषण बनते हैं ना जनरली सोने चांदी के, उनमें क्या होती है, इम्प्योरिटी होती है। तो basically Solid in Solid Solution होते हैं, एलॉय होते हैं। एलॉय का नाम सुना है ना, वही Solid in Solid Solution होते हैं। तो कैसे होगा, जब दो सॉलिड्स को एक साथ होमोजेनियसली मिक्स कर दिया जाए तो क्या बना देते हैं, एलॉय बना देते हैं। तो बस उसी को Solid in Solid बोल देते हैं। तो इसमें बस मैं यही लिखूंगा, when two, when two solids, when two solids, when two solids are mixed together, when two solids are mixed together homogeneously, homogeneously, when two solids are mixed together homogeneously, then, then they form, वो क्या बना देते हैं, एलॉय बनाते हैं। They, then they form an alloy, क्या बना देते हैं, एलॉय बना देते हैं। And it is, and it is called, it is called Solid in Solid Solution, it is called Solid in Solid Solution. तो बेसिकली एलॉय जो होते हैं ना, एलॉय को ही Solid in Solid Solution बुलाया जाता है। तो बस ध्यान रखना इस चीज को, डेफिनेशन वाइज इंपॉर्टेंट है, थोड़ा बोर्ड में पूछ सकता है। Solid in Solid का मतलब क्या है, when two solids are mixed together homogeneously then they form an alloy and it is called Solid in Solid Solution. और एग्जाम्पल जैसे कुछ कुछ ध्यान रखिए, एग्जाम्पल के नाम पे जैसे ब्रास हो गया, ब्रास, ब्रोंज, ठीक है ना, ब्रास, ब्रोंज, ठीक है, इस तरीके के ब्रास हो गया, ब्रोंज हो गया, German silver, German silver etcetera, है ना, इन सबको Solid in Solid बोला जाता है। अब Solid in Solid Solution भी जो होता है वो किस कितने तरीके के, ये डिटेल में डी ब्लॉक में हम लोग पढ़ेंगे ना, डी ब्लॉक एलिमेंट्स के अंदर जो Solid in Solid Solution होता है वो दो तरीके का होता है, एक सब्स्टिट्यूशनल होता है और एक इंटरस्टिशियल होता है। तो इसको मैं लिख देता हूँ यही, they are of two types, ये दो तरीके के हैं, they are of two types, टू टाइप्स, दो तरीके का है। कौन कौन से दो तरीके का? सबसे पहला होता है हमारे पास सब्स्टिट्यूशनल। सब्स्टिट्यूशनल, सब्स्टिट्यूशनल का मतलब क्या होता है? सब्स्टिट्यूशनल Solid in Solid. तो सब्स्टिट्यूशनल मतलब आपको पता ही है, सब्स्टिट्यूट होता है ना, जैसे क्रिकेट में किसी को चोट लगी तो दूसरा सब्स्टिट्यूट करता है खिलाड़ी, इसी तरीके से सब्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन जो होता है उनमें क्या होता है, एक एटम के मॉलिक्यूल को दूस-, एक एटम को दूसरा एटम रिप्लेस कर देता है आके ना उसकी जगह पे। जैसे सॉलिड्स जो होते हैं आपको पता है, सॉलिड्स क्या है, ये सॉलिड से अगर बनाए तो ये पूरा टाइटली पैक्ड होते हैं और ये स्फेरिकल शेप में होते हैं जनरली एटम्स और मॉलिक्यूल्स। तो हम लोग दिखाने के लिए तो थ्री डी यहाँ पे स्फीयर में नहीं दिखा सकता, तो उनको हम लोग बेसिकली सर्कल से ही रिप्रेजेंट कर देते हैं बोर्ड पे। एक Solid स्टेट हमारा चैप्टर भी है जो आगे हम लोग पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, उसमें ये सब पैकिंग वगैरह का कॉन्सेप्ट हम लोग सीखते हैं। तो जैसे ये देखो, ये Solid के मान लो एटम्स हैं, जैसे फेरस है आयरन, तो आयरन के सब एटम आपस में एक दूसरे को ऐसे क्या करते हैं, टच करते हुए रहते हैं, देखिए, ठीक है। तो इस तरीके से सारे एटम्स आपस में क्या करते हुए रहेंगे, टच करते हुए रहेंगे। अब जैसे ये मान लो किसी एक एक कैटेगरी का एटम है, मैं दिखाने के लिए इस तरीके से दिखा देता हूँ, जैसे इसको अलग कलर से दिखा देता हूँ, ये देखिए ये एक टाइप के एटम है और इनके अंदर सपोज करो ये दूसरे, दूसरे सब्सटेंस के एटम आ गए। जैसे फेरस के अंदर सपोज करो कि जिंक के, जिंक के एटम्स आ गए, तो एक ये फेरस के एटम्स थे अगर ब्लैक वाले, तो ये किसके हैं, जिंक के। तो एक तरीके के एटम को दूसरे को, जैसे यहाँ पे ब्लैक वाला स्फीयर हटा के उसने क्या कर दिया, रेड वाला स्फीयर डाल दिया, तो इस तरीके से जैसे किसी किसी जगह पे सब्स्टिट्यूशन कर दिया, तो इस तरीके के, इस तरीके का Solid in Solid क्या कहलाता है, सब्स्टिट्यूशनल कहलाएगा। और सब्स्टिट्यूशनल कब होगा आपको समझ में आ रहा होगा देख के, कब सब्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन बनता है, जब सेम साइज होता है। जब से सेम साइज का एटम रिप्लेस करेगा ना, तो जो सॉल्यूशन बनेगा Solid in Solid उसको क्या बोलेंगे, सब्स्टिट्यूशनल बनेंगे। This is only important from board point of view, तो ध्यान रखिएगा बोर्ड में ये सब है, हमारा ट्वेल्थ का चैप्टर है ना ये, तो बोर्ड में ये है, ध्यान रखना। और सेकंड होता है अपने पास एक सब्स्टिट्यूशनल हो गया, और सेकंड जो होता है वो होता है इंटरस्टिशियल। इंटरस्टिशियल, इंटरस्टिशियल में क्या होगा, इंटरस्टिशियल का मतलब क्या है, इंटरस्टिशियल का मतलब है जो आप जैसे ये पैकिंग हो रही है, देखो ये जो पैकिंग होती है, ये जो एटम्स की पैकिंग होती है किसी भी Solid के अंदर, एक Solid स्टेट चैप्टर में पढ़ेंगे हम लोग, ये जैसे ही पैकिंग होती है इन पैकिंग के बीच आप देख सकते हैं कि कुछ ना कुछ जगह खाली रह जा रही है। कितने भी स्पेयर्स को टाइटली पैक्ड करा दो, कुछ ना कुछ उसमें क्या रहेगा, वाइट्स खाली रह जाते हैं। इन वाइट्स, इन वाइट, इसको वाइट्स बोलते हैं। ये जो खाली जगह है ना जिनके अंदर मैं ये आइटम्स को भर रहा हूँ, देखो है ना, जिससे कुछ रेड कलर से भी भर देता हूँ। यहाँ देखिए, यहाँ आ गया, यहाँ आ गया। ये जो खाली जगह में एटम्स आ रहे हैं ना, ये खाली जगह, इनको हम लोग बोलते हैं इंटरस्टिशियल वाइट्स। इनको क्या बोलते हैं, इंटरस्टिशियल वाइट्स। तो अगर इंटरस्टिशियल वाइट्स में कोई दूसरा पार्टिकल आ जाए, किसी दूसरे, किसी दूसरे एलिमेंट का एटम आ जाए, तो इस तरीके के Solid in Solid Solution को क्या बोला जाएगा, इंटरस्टिशियल। और इसमें इन सब्स्टिट्यूशनल में सेम साइज के होते थे, इंटरस्टिशियल में क्या हो जाते हैं, डिफरेंट साइज के लिए होता है, जब साइज में क्या हो, डिफरेंस हो। तो देख सकते हो इसमें क्या है, ये छोटे वाले एटम का साइज अलग है और बड़े वाले जो पैकिंग है उनकी साइज क्या है, डिफरेंट है। तो बस बेटा इतना ही है इसमें ध्यान रखने को। Solid in Solid का मतलब दो Solid जब होमोजेनियसली मिक्स होते हैं तो ये एलॉय बनाते हैं, उसी एलॉय को क्या बोलते हैं, Solid in Solid Solution। Brass, bronze, German silver, ये ध्यान रखना। और दो तरीके के होते हैं, सब्स्टिट्यूशनल और इंटरस्टिशियल। सब्स्टिट्यूशनल का मतलब सेम साइज का होना और इंटरस्टिशियल होने का मतलब डिफरेंट साइज का होना। सेम साइज का रहेगा, जैसे ब्लैक वाला एक अलग तरीके के एटम है और रेड वाले अलग तरीके के एटम है जिनके अंदर सब्स्टिट्यूशन हो गया है, तो इसको सब्स्टिट्यूशनल बोलेंगे। और जिनके अंदर जो वाइट्स हैं खाली जगह, उन खाली जगह में अगर कोई एटम एंटर कर जाते हैं दूसरे पार्टिकल्स का, तो उनको हम लोग क्या बोलते हैं, इंटरस्टिशियल, जो कि डिफरेंट साइज की वजह से बनता है। तो एक तो types of solution Solid in Solid, और दूसरा क्या है, एक तो Solid in Solid होता है, दूसरा है Solid in Liquid, और तीसरा क्या है, गैस इन Liquid, जो हेनरी लॉ है। तो उसको तो आज नहीं कर पाएँगे, लेकिन मैं liquid in Solid in Liquid Solution का भी करवा देता हूँ आज ही आपको, और वो हमने पढ़ा भी है ऑलरेडी पहले भी, है ना। Solid in Liquid मैंने आपको पहले भी पढ़ा है किसमें, केमिकल बॉन्डिंग के अंदर। तो देखो सेकंड जो होगा, फर्स्ट हमने देखा, फर्स्ट कौन सा देखा, Solid in Solid। अब जो सेकंड टाइप का होता है वो कौन सा होगा, Solid in Liquid, Solid in Solid, और सेकंड है Solid in Liquid। तो इसमें तो कुछ ज्यादा बताना नहीं, आपको पता ही है, अगर NaCl को उठा के वाटर में डाल दो तो क्या हो जाएगा, वो पूरी तरह से उसमें घुल जाता है। तो Solid in Liquid का मतलब क्या होता है, नॉर्मली जो सॉलिड्स होते हैं वो लिक्विड में क्या होते हैं, सॉल्युबल हो जाते हैं ना। तो उस तरीके के सॉल्यूशन जो होते हैं वो क्या कहलाएँगे, Solid in Liquid। तो थोड़ा सा इसमें एक सॉल्युबिलिटी वर्ड आ सकता है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन है तो वो थोड़ा ध्यान रखना। तो ये जो मैं बता रहा हूँ इनको ध्यान ही रखिएगा बेटा, है ना। Solid in Liquid का मतलब क्या है, नॉर्मली इसमें लिखवा देता हूँ थोड़ा सा, normally solids, normally solids dissolves, normally solid dissolves in liquid, normally solids dissolves in liquid, in liquid and form, and form, and form solution. ठीक है, normally solid dissolve in liquid and form solution and amount of, Amount of solid and amount of solid dissolved in 100 gram of water and amount of solid dissolved in 100 gram of water to form to form a saturated solution is known as is known as solubility of salt. Is known as solubility of salt. Basically ये हम लोग आयनिक इक्विलिब्रियम चैप्टर में सॉल्युबिलिटी वगैरह पढ़ेंगे, फिर भी मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बस बता दिया है क्योंकि इस चैप्टर में आपको ये वर्ड मिलेगा Solid in Liquid. तो नॉर्मली सॉलिड्स क्या होते हैं, सॉलिड जो होते हैं डिजॉल्व हो जाते हैं किसके अंदर, लिक्विड के अंदर। और ये ध्यान रखना, amount of solid dissolve in 100 gram of water, 100 gram water में कितना आप सॉलिड को डिजॉल्व कर सकते हैं ताकि कैसा सॉल्यूशन बने, सेचुरेटेड सॉल्यूशन। बेटा सेचुरेटेड एक सॉल्यूशन होता है, एक अनसेचुरेटेड होता है, एक सुपर सेचुरेटेड होता है। सेचुरेटेड का मतलब जितना डिजॉल्व किया जा सकता है, जैसे 100 ग्राम पानी के अंदर ना लगभग 35 ग्राम NaCl को डिजॉल्व किया जा सकता है रूम टेम्परेचर के ऊपर, 35 से 40 नहीं 60 ग्राम के आसपास, 60 ग्राम के आसपास आप 100 ग्राम के अंदर डिजॉल्व कर सकते हैं, तो उसको सेचुरेटेड बोलेंगे। जैसे अगर 100 एम एल वाटर है तो इसके अंदर अगर 60 ग्राम ऑफ NaCl को डिजोल्व करेंगे तो सेचुरेटेड बना लेगा। अगर 60 से ज्यादा करोगे 65 तो क्या होने लगेगा, सुपर सेचुरेटेड हो जाएगा वो। और मान लो आपने 50 ग्राम ही डिजोल्व किया है, मतलब वो कैसा होगा, अनसेचुरेटेड, क्योंकि आप उसमें और डिजोल्व कर सकते हैं। तो बेसिकली ये पार्ट आगे का है, मैं इसे समझाऊँगा पूरा डिटेल में, हम लोग पढ़ेंगे सेचुरेटेड, अनसेचुरेटेड और super saturated in ionic equilibrium chapter. तो अभी बस इतना ध्यान रखना कि amount of solid dissolved in 100 gram of water to form a saturated solution is known as solubility of salt. उस सॉल्ट की क्या कहलाती है, सॉल्युबिलिटी कहलाती है, ठीक है। और कोई भी सॉल्ट जो होगा, कोई भी सॉलिड जो होगा, वो लिक्विड के अंदर सॉल्युबल होगा कि नहीं होगा, है ना, वो डिपेंड करता है दो तरीके की हमारे मैग्नीट्यूड पे। कौन कौन सी, एक लैटिस एनर्जी हमने पढ़ा था और एक हाइड्रेशन एनर्जी, जिसको मैंने केमिकल इक्विलिब्रियम में खूब डिटेल में पढ़ाया आपको। तो बस मैं यहाँ पे वो सब क्वेश्चंस कभी मिल सकते हैं इसलिए मैं लिखवा रहा हूँ। Any solid, any solid will be soluble, any solid will be soluble in water or not, any solid will be soluble in water or not will be decided by, will be decided by, will be decided by magnitude of, will be decided by magnitude of two types of energy, magnitude of two types of energies, magnitude of two types ऑफ एनर्जीज, ठीक है ना। दो तरीके की एनर्जी पे ये मैंने आपको पढ़ा दिया है पहले ही। किसी भी Solid की सॉल्युबल है वाटर में कि नहीं, वो किसके ऊपर डिपेंड करता है, दो टाइप की मैग्नीट्यूड के ऊपर। और कौन कौन सी वो दो टाइप की एनर्जी होती है बताओ। पहला होता है हमारा हाइड्रेशन एनर्जी, ध्यान है, जब NaCl को पानी में डाल दें और चारों तरफ से अगर पानी के मॉलिक्यूल्स उसको घेर लेते हैं तो घेरते समय जो एनर्जी रिलीज होती है NaCl को पानी में डालने पे वाटर मॉलिक्यूल चारों तरफ से जो सराउंड करते हैं, जो एनर्जी रिलीज होती है उसी को क्या बोलते थे, हाइड्रेशन एनर्जी। और खुद जो NaCl के अंदर एनर्जी मौजूद है, NaCl के लैटिस बनते समय जो एनर्जी रिलीज हुई वो कौन सा है, लैटिस एनर्जी। तो ध्यान है ये, ये मैंने केमिकल बॉन्डिंग में खूब अच्छे से पढ़ा है। तो यहाँ जस्ट मैं इसको थोड़ा थोड़ा गो थ्रू करवा देता हूँ, आपके दिमाग में एक बार क्लिक कर जाए, क्वेश्चन आए तो कैसे करना है। हाइड्रेशन एनर्जी और दूसरा क्या है, लैटिस एनर्जी। तो हाइड्रेशन एनर्जी की काफी हमने बड़ी अच्छे से डेफिनेशन लिखी थी कि वन मोल जब एन किसी सॉल्ट का सराउंड हो जाए वाटर से और कितनी एनर्जी रिलीज होती है। तो यहाँ बस मैं शॉर्ट में थोड़ा थोड़ा बस लिखवा रहा हूँ, energy released, energy released during hydration process, during hydration process, energy released during hydration process. Hydration, solvation सब बताया मैंने आपको, है ना। हाइड्रेशन मतलब क्या, चारों तरफ से वाटर मॉलिक्यूल जब उसको घेर लेगा तो जो एनर्जी रिलीज होगी, क्योंकि बॉन्ड बनाएगा वाटर मॉलिक्यूल घेर के, जैसे NaCl का सोडियम आयन है अगर सपोज करो, तो इसको जब चारों तरफ से मॉलिक्यूल घेरते हैं तो क्या होता है, एनर्जी रिलीज होती है, वो कौन सी होती है, हाइड्रेशन एनर्जी। और लैटिस एनर्जी कौन सी होती है, जो एनर्जी उस लैटिस को तोड़ने में लगती है, energy required to break the lattice, उस लैटिस को तोड़ने में जो एनर्जी लगती है उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, लैटिस एनर्जी। तो दो तरीके की एनर्जी रोल प्ले करती हैं किसी भी Solid को, वो लिक्विड के अंदर कोई भी Solid लिक्विड में सॉल्युबल है कि नहीं, दो तरीके की एनर्जी, एक hydration energy, second one is the lattice energy. और होगा क्या, इफ अगर हमारा कब सॉल्युबल होगा सब्सटेंस, अगर हाइड्रेशन एनर्जी जो है, if hydration energy is greater than lattice energy, अगर हाइड्रेशन एनर्जी लैटिस एनर्जी से ज्यादा है, मतलब ज्यादा एनर्जी रिलीज हुई तो लैटिस को तोड़ देगा ना आराम से, तो वो चीज क्या हो जाएगी, सॉल्युबल हो जाएगी। Hydration energy greater than lattice energy, तो सब्सटेंस क्या हो जाएगा, substance will be soluble, substance will be soluble, ध्यान रखना, ठीक है। और अगर हाइड्रेशन एनर्जी, निकलने वाली एनर्जी लैटिस एनर्जी से कम हो जाए, ये सब मैंने समझाया था आपको कि हम कोई एनर्जी देते लेते नहीं, हम तो बस Solid को उठा के क्या करते हैं, वाटर में डाल देते हैं। अगर हाइड्रेशन एनर्जी लैटिस एनर्जी से ज्यादा हो गई तो तो सब्सटेंस सॉल्युबल हो जाता है, लेकिन अगर डालने वाली एनर्जी है ना, हाइड्रेशन एनर्जी जो रिलीज हो रही है, अगर वो लैटिस एनर्जी से कम हो गई तो इसका मतलब लैटिस एनर्जी ज्यादा है, मतलब लैटिस टूटा ही नहीं है। और जब तक लैटिस ब्रेक नहीं होगा, टूटेगा नहीं लैटिस, जब तक लैटिस टूटेगा नहीं तब तक उसके अंदर से substance will not soluble, will not be soluble.
तो सब्सटेंस घुलने वाला नहीं है, तो वो सब्सटेंस नॉट बी सॉल्युबल हो जाएगा। नॉट बी सॉल्युबल को डेट इज हम लोग क्या बोल सकते हैं, इनसॉल्युबल बोल देना इसको, डेट इज इनसॉल्युबल। तो कैसा हो जाएगा, इनसॉल्युबल हो जाएगा, ठीक है ना, ठीक है। तो substance will not be soluble, will not, will not be soluble मतलब वो इनसॉल्युबल हो जाएगा। तो अगर हाइड्रेशन एनर्जी लैटिस एनर्जी से कम होगी तो इनसॉल्युबल, और अगर निकलने वाली एनर्जी लैटिस एनर्जी से ज्यादा हो जाएगी तो कैसा हो जाएगा, सॉल्युबल हो जाएगा। तो ये तो मैंने केमिकल बॉन्डिंग में डिटेल में पढ़ा है, तो वहां से एक बार आप फिर से देख लीजिएगा, मतलब क्वेश्चन आए तो ध्यान रखना। और बस एक लास्ट चीज यहाँ पे थोड़ा सा और हम लोग बताएं, मैं बताऊंगा आपको जो आपको ध्यान रखना है, ठीक है, क्योंकि ये हमसे पूछा जा सकता है। जस्ट दो तीन मिनट और लगेगा वो चीज बताने में, कौन कौन से फैक्टर सॉल्युबिलिटी को अफेक्ट करते हैं, क्योंकि इसके ऊपर कभी कभी क्वेश्चन आ, आ, आ चुका है। तो हम लोग डाल लेते हैं heading factors affecting, factors affecting solubility, factors affecting solubility of solid, factors affecting solubility of solid. किसी Solid को अफेक्ट करने वाले कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं। तो दो ही तरीके के फैक्टर हैं, एक कौन सा फैक्टर होगा, पोलर में पोलर जाता है, मतलब nature of solute and solvent, और दूसरा जो होगा वो टेम्परेचर होता है, बताया मैंने ये भी। तो हम लोग फर्स्ट लिख लेते हैं, फर्स्ट जो है हमारे पास है वो क्या है, nature of, nature of solute and solvent, कि कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं, है ना, सॉल्युबिलिटी को। तो nature of solute and solvent पहला देखते हैं। तो फैक्टर्स कैसे सॉल्युबिलिटी को अफेक्ट करता है किसी Solid में, तो ये तो हमें पता ही है कि पोलर पोलर में डिजोल्व होता है और नॉन पोलर नॉन पोलर में, तो बस लिख देते हैं it follows concept of, concept of like dissolves like, it follows concept of like dissolves like, that is क्या मतलब है इसका, that is polar will be soluble, that is polar will be soluble in polar, जो भी कंपाउंड होंगे polar will be soluble in polar solvent, that is polar will be, polar will be soluble, that is polar will be soluble in polar solvent, in polar solvent, ठीक है। पोलर जो होंगे वो पोलर सॉल्वेंट में सॉल्युबल होंगे, और जो नॉन पोलर होंगे वो नॉन पोलर सॉल्वेंट में, and non polar will be, and non polar will be in, non polar will be soluble in non polar solvent, in non polar solvent. ठीक है, तो ये तो सिंपल सा फैक्टर, फैक्टर है, इसमें कुछ नहीं करना है, आपको ध्यान रखना है। सो नेचर क्या होता है, पोलर पोलर में सॉल्युबल होता है, polar will be soluble in polar, और नॉन पोलर जो होगा वो किसमें सॉल्युबल होगा, नॉन पोलर सॉल्वेंट में, पोलर वाले पोलर सॉल्वेंट में। तो सिंपल है बिल्कुल, पहला फैक्टर। सेकंड फैक्टर जो है वो टेम्परेचर है ना, टेम्परेचर वाला थोड़ा इंपॉर्टेंट है बेटा, इसको ध्यान रखना है। नेक्स्ट पेज पे मैं ले लेता हूँ। देखो सेकंड फैक्टर जो है वो कौन सा है, टेम्परेचर। टेम्परेचर ये थोड़ा सा नया है, इसको ध्यान रखना है ना, इस पे क्वेश्चंस बनते हैं, इंपॉर्टेंट है थोड़ा। तो टेम्परेचर में देखो, टेम्परेचर में क्या बोलेंगे, किसी भी Solid को जब डिजोल्व किया जाता है ना लिक्विड में, तो या तो प्रोसेस एंडोथर्मिक होगा या तो एक्सोथर्मिक। तो पहले मैं ये लिख देता हूँ, when, when a solid, when a solid dissolve in liquid, when a solid dissolve in liquid, liquid then process, then process may be endo और exo, then process, then process may be, then process may be endothermic, then process may be endothermic और एक्सोथर्मिक। प्रोसेस या तो एंडोथर्मिक हो सकता है या तो प्रोसेस कैसा हो सकता है, एक्सोथर्मिक हो सकता है। अब होता क्या है, बस ये ध्यान रख लेना, फाइनली एंडोथर्मिक अगर हो रहा हो प्रोसेस, डिजोल्व करने के बाद अगर वो प्रोसेस कैसा है, एंडोथर्मिक, तो एंडोथर्मिक प्रोसेस की खास बात क्या होगी, एंडोथर्मिक का मतलब डेल्टा एच क्या होता है उनमें, पॉजिटिव, मतलब उन तरीके के सॉल्यूशन में हीट क्या हो रही होगी, रिलीज हो रही होगी। तो ली चैटलियर्स प्रिंसिपल के हिसाब से मैंने आपको बताया endothermic reactions are best suitable at high temperature. Endothermic reaction किस पे बेस्ट सूटेबल होते हैं, हाई टेम्परेचर पे, मतलब टेम्परेचर जितना बढ़ाओगे उस Solid की सॉल्युबिलिटी क्या होगी, बढ़ेगी। तो एंडोथर्मिक की खास बात ये होगी solubility of salt increases with increase in temperature, with increase in temperature according to Le Chatelier's principle है ना। ली चैटलियर्स प्रिंसिपल में मैंने बताया था डेल्टा एच पॉजिटिव है तो उसको हाई टेम्परेचर दे दो, डेल्टा एच निगेटिव है तो उसको लो टेम्परेचर दे दो। तो एंडोथर्मिक होने का मतलब ही क्या होता है, डेल्टा एच पॉजिटिव, और डेल्टा एच अगर पॉजिटिव है तो ये हाई टेम्परेचर पे हो जाएगा ली चैटलियर्स के हिसाब से। तो solubility of salt increases with temperature. तो मतलब हो गया, हमें बस ये ध्यान रखना है एंडो के लिए, फॉर एंडो क्या हमको ध्यान रखना है, अगर हमने टेम्परेचर को बढ़ाया तो टेम्परेचर बढ़ाने की वजह से सॉल्युबिलिटी को एस से जनरली के रिप्रेजेंट कर देता हूँ, तो टेम्परेचर बढ़ाने से सॉल्युबिलिटी भी क्या होती है, बढ़ती है। और सेकंड जो हो सकता है वो कैसा हो सकता है, एक्सोथर्मिक। तो एक्सोथर्मिक में क्या बोलेंगे, एक्सोथर्मिक तो लो टेम्परेचर पे सूटेबल होते हैं, और एक्सोथर्मिक है तो इसका मतलब क्या होगा, एक्सोथर्मिक में सॉल्युबिलिटी ऑफ सॉल्ट जो होगा Solubility of salt decreases या डिक्रीजेज बोल देते हैं, decreases with increase in temperature, with increase in temperature. ठीक है, अगर आपका एक्सोथर्मिक वाला रहेगा, एक्सोथर्मिक होने का मतलब जिसका डेल्टा एच क्या होगा, जीरो से छोटा, तो मैंने बताया था जिसका डेल्टा एच निगेटिव है तो ली चैटलियर्स के हिसाब से डेल्टा एच जीरो से छोटा है तो इसको लो टेम्परेचर पे सूटेबल होगा। तो अगर आप टेम्परेचर को बढ़ाएँगे तो उसकी सॉल्युबिलिटी क्या होगी, घटेगी। तो इसका मतलब फॉर एक्सो के लिए क्या बोलेंगे हम लोग, एक्सो वाली जो भी रहेगी तो एक्सो में अगर आप टेम्परेचर को बढ़ाएँगे तो टेम्परेचर को बढ़ाने से सॉल्युबिलिटी क्या होगी, घटेगी। ठीक है, तो ये in the form of question कभी-कभी पूछा जाता है कि एंडो की कब बढ़ेगी, है ना, सॉल्युबिलिटी और एक्सो की कब बढ़ेगी। तो ये वाला थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना। तो हमने कौन कौन सा देख लिया, Solid in Solid भी देख लिया, टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन में हमने Solid in Solid देख लिया ना, और Solid in Liquid भी देख लिया, किस तरीके से क्या करना है, ये सब पढ़ा हुआ था पहले से अपना, बस एक बार रिवाइज कर लिया थोड़ा सा। और टेम्परेचर वाला इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट, कभी कभी क्वेश्चन आया इसके ऊपर। ठीक है, और एक अगला नेक्स्ट कौन सा होगा, solid in liquid, solid in solid हमने देख लिया, Solid in Liquid भी हमने देख लिया। तो अब एक लास्ट अपने पास क्या होता है, गैस इन लिक्विड। तो गैस इन लिक्विड जो है वो हेनरी लॉ होता है। तो गैस इन लिक्विड जो आपका है वो कल मैं स्टार्ट करूँगा हेनरी लॉ को। तो आज का लेक्चर मैं यहीं स्टॉप करता हूँ, ठीक है। और हेनरी लॉ में हम लोग कल स्टार्ट करेंगे उसे, कल हेनरी लॉ आ जाएगा और कल हेनरी लॉ करा के ऑलमोस्ट मैं ये चैप्टर फिनिश कर दूँगा, एक चीज और बच जाएगी तो आई थिंक दो लेक्चर और लेंगे और ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ तक पढ़िए, अच्छे से रिवाइज करिए। Thank you.